सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका टू दिस वीडियो जहां हम बात करेंगे sir about bouncing back in January 25 exams. So inter के रिजल्ट आ चुके हैं और अगर आप आसपास हर जगह देखोगे तो आपको लगेगा यार क्या धुआंधार रिजल्ट आया, इतने सारे बच्चे पास हो गए, ये हो गया वो हो गया। बट द रियलिटी इज हर 100 बच्चे जिन्होंने पेपर लिखा, मैं अभी बोथ ग्रुप्स वालों की बात नहीं कर रहा, let's talk about individual groups also. तो सर हुआ क्या है, 15% of the students have passed and उसके अलावा जो बाकी 85% स्टूडेंट्स हैं सर ये वापस अपने एग्जाम लिखने वाले हैं जनवरी 25 में। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, क्योंकि अभी मैं जब लिंक्डइन पे गया तो मुझे तो ऐसा लग रहा था यार इंटर का हर बच्चा ही पास हो गया, सभी के सब CA Final में चले गए। और मुझे पूरा विश्वास है आपको भी ऐसी फील आ रही होगी, बट द रियलिटी इज सिर्फ ये 15% इंडिविजुअल ग्रुप वाइज बच्चे, और अगर मैं बोथ ग्रुप्स की बात करूँ तो सिर्फ 5 ही बच्चे, 95 बच्चे वापस जनवरी में एग्जाम लिखने वाले हैं। अब sir the game is very simple, ये जनवरी 25 Exams में अब कौन पास होगा, ये जनवरी 25 Exams में कौन पास होगा? तो मैंने कहा अगेन आपके पास अब दो ऑप्शन है। कुछ बच्चे होंगे जो आज की डेट में बहुत ज्यादा टेंशन लेंगे और कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो टेंशन नहीं एक्शन लेंगे। जो बच्चा एक्शन लेगा ना, जो बदमाश एक्शन ले जाएंगे, वो बच्चे पास हो जाएंगे, बिकॉज उनको पता है कि यार हाँ, जब ये 85% बच्चों की दिक्कत आई है रिजल्ट में तो सबको मूव ऑन करने में टाइम लगेगा, और अगर आज मैं थोड़ा मूव ऑन कर गया, आज अगर मैंने एक्शन ले लिया तो डेफिनेटली जनवरी 25 Exams में मैं पास हो जाऊंगा। सर क्या एक्चुअल में ऐसे कुछ बदमाश होते हैं जो एक्चुअल में मूव ऑन कर जाते हैं और Exams में पास हो जाते हैं? मैंने कहा सिर्फ पास नहीं हो जाते भाई साहब, वो एग्जेम्पशन भी ले आते हैं। और एग्जेम्पशन किसी सब्जेक्ट ऐसे ही नहीं, ऑडिट जैसे सब्जेक्ट में जहां पे 40% स्कोर करना भी एक टफ थिंग होती है। These students who could not clear the previous exams, they scored 60 and above in this September 24 exams. जी हाँ, मैं सच बोल रहा हूं। और ये जो येलो येलो डर्टी फेलो वाले बच्चे हैं ना, इनके साथ तो ये था कि इनके 40 भी नहीं बन रहे थे, ये 40 भी नहीं स्कोर कर पा रहे थे, और इन्होंने एग्जेम्पशन स्कोर करी इन द सितंबर 24 Exams. तो मैं कहता हूं कि ऐसी कोई मोटिवेशन या इंस्पिरेशन से मजा नहीं आता। हमको चाहिए सर रियल लाइफ एग्जाम्पल, हमको चाहिए ऑडिट की तरह सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस की ऐसा हो सकता है, और देखो इन्होंने किया है। और मैं बताऊं ना, अगर रिजल्ट अनसक्सेसफुल होता है तो इसका मतलब ये नहीं कमी आप में है, आप अनसक्सेसफुल हो, ऐसा नहीं है। रिजल्ट अनसक्सेसफुल था और कमी या तो टाइम की थी या प्रैक्टिस की थी या गाइडेंस की थी, और अगर आप उस कमी को पूरा कर लोगे तो डेफिनेटली आप भी बाउंस बैक कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं खुशी शर्मा का। सर लास्ट टाइम इनके ऑडिट में आए 30 मार्क्स, इनको भी तो 30 मार्क्स पे लगा होगा ना यार मैं क्या कर रही हूँ, क्या मैं CA exams क्लियर कर पाऊंगी, जहां रिजल्ट 15% है, 20% है, क्या मैं वो टॉप 15-20% का पार्ट बन पाऊंगी? इनको भी तो सेल्फ डाउट हो रहा होगा। अब सर देखो क्या लेके आ गई, 75 मार्क्स, वो भी ऐसे अटेम्प्ट में जहां ऑडिट का descriptive portion was a little harder side, फिर भी she was able to bounce back from 30 to 75 marks. अब ये पता नहीं कौन है बदमाश, 28, गुरु दर्शन नाम है इनका, 28 से 73। Do you think the journey would have been easy? इनको भी तो कई लोगों ने समझा होगा ना ये बुद्धू है, इससे क्या ही हो पाएगा, इसको भी बेचारे को बहुत सेल्फ डाउट हुआ होगा उस टाइम पे। But sir he showed it to the world कि कमी मेरे अंदर नहीं, कमी मेरी प्रिपरेशन में थी। और जहां भाई ने प्रिपरेशन एकदम बढ़िया वाली कर ली, he also went to score 73 marks. और ऐसे एक नहीं है, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिन लोगों ने भर के बाउंस बैक किया है। आप सोचो 27 नंबर से 64 marks, again an exemption in audit. Do you think it would have been an easy journey? Answer is no sir. इन्होंने अपने ऊपर वर्क किया। ये वही बदमाश थे जिन्होंने टेंशन नहीं, एक्शन लिया ताकि ये एग्जाम्स क्लियर कर सकें। और मेरी आपसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आपको भी टेंशन लेने से सच्ची बताऊं कुछ नहीं मिलने वाला। अभी आपके पास टाइम है, 2 months are not less to prepare well and clear the exams, but हाँ ये भी कम पड़ जाएंगे अगर हम एक्शन लेने में देरी कर देंगे। तो मैं आपसे बस एक रिक्वेस्ट करता हूं, ठीक है आप एक दिन ले लो, 2 दिन ले लो, बट हमको रीस्टार्ट करना पड़ेगा, हमको एक्शन लेना पड़ेगा। And trust me it is not tough. अगर आप ये मान लो ना कि गलती जो भी थी, दिक्कत जो भी थी, मैं उसको पूरा ठीक करने के लिए रेडी हूं, तो आपका रिजल्ट भी वापस ठीक हो जाएगा। वो अनसक्सेसफुल भी सक्सेसफुल में बदल जाएगा अगर हम उस पर एक्शन ले लें। तो सर हमको करना क्या चाहिए? तो मैं आपको एक बार पहले तो डिसाइड कर लेते हैं कितने ग्रुप देने, कब देना है, क्या देना है। Both versus first versus second. So the game is very simple. अगर आपने बोथ ग्रुप दिए थे और आपके सारे ही सब्जेक्ट्स में फोर्टीज फिफ्टीज फोर्टीज फिफ्टीज हैं, तो सिंपल सी बात है आपकी जो कवरेज है उसको थोड़ा इंप्रूव करने की जरूरत है, थोड़ी सी बस प्रैक्टिस और करने की जरूरत है सारे सब्जेक्ट्स में, and you will be easily able to clear the Jan 25 exam. कुछ ज्यादा अलग करने की जरूरत नहीं है। अब sir second category of students की बात करते हैं जिन्होंने अपना ग्रुप 1 दिया था। ध्यान से सुनना, जिन्होंने अपना ग्रुप 1 दिया था सितंबर 25 में, फिर उन्होंने ग्रुप 2 की क्लासेस ले ली कि अब हम Jan'25 में ग्रुप 2 क्लियर करेंगे, बट सर ग्रुप 1 अब अनसक्सेसफुल हो गया है और ग्रुप 2 की मान लो उनकी क्लासेस 50% और मोर कंप्लीटेड है, यानी ग्रुप 2 की अभी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है, ग्रुप 2 मतलब फ्लो अच्छा बना हुआ है। तो जब आपका ग्रुप 2 का फ्लो अच्छा बना हुआ है तो मेरे दोस्त आपको ग्रुप 2 दे देना चाहिए एंड Jan'25 में ग्रुप 2 क्लियर करो, फिर जो ग्रुप 1 है अपन उसको may 25 में क्लियर कर लेंगे। ठीक है सर। अब आता है लास्ट केस। लास्ट केस ये है कि आपने मान लो ग्रुप 1 दिया था, ठीक है सर, या बोथ ग्रुप दिए थे, अब जब बोथ ग्रुप दिए तो सब में मार्क्स काफी कम है, तो आपको इस केस में ग्रुप वन पे ही फोकस करना चाहिए, उसको क्लियर करो आराम से, उसके बाद ग्रुप टू देखेंगे। सेकंड केस भी ये हो सकता है कि आपने ग्रुप टू की क्लासेस या तो शुरू ही नहीं करी या फिर ग्रुप टू की क्लासेस ना बराबर हुई हैं। ऐसे केस में भी ग्रुप वन पे फोकस करके ग्रुप वन देना चाहिए। सो लास्ट केस है group one in all other cases. बात समझ आ रही है? हाँ सर, कोई दिक्कत की बात नहीं, हर तीन महीने में ऐसे एग्जाम ले रहे हैं, आराम से प्रिपेयर करके निकालो, नो इश्यूज अबाउट इट। ठीक है सर। अब सर एक बात बताओ, क्या रीजन हो सकता है हमारे अनसक्सेसफुल रिजल्ट का और हम कैसे एक्शन लेके एग्जाम्स क्लियर कर सकते हैं? तो गेम इज वेरी सिंपल। अगर आपको लगता है आपका जो अटेम्प्ट रहा है, जो अनसक्सेसफुल रहा है, it is due to lack of time. आपके पास टाइम की कमी थी, आपको रिविजन्स करने के लिए टाइम नहीं मिला, प्रैक्टिस करने के लिए टाइम नहीं मिला, जिस वजह से आपका स्कोर कम आया। सिंपल सी बात है, ज्यादा प्रैक्टिस करोगे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, पास हो जाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एज सिंपल एज दैट। कर लेंगे, कर लेंगे सर। दूसरी चीज क्या हो सकती है, स्पेशली ऑडिट जैसे सब्जेक्ट में, it can be lack of conceptual clarity और गाइडेंस। सर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और गाइडेंस में फर्क है? है। ऑडिट एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां सिर्फ कॉन्सेप्ट से काम नहीं चलता बाबू, जहां जब तक आपको वो चार से पांच पॉइंट्स टिप्स पे नहीं होंगे ना, तब तक मजा नहीं आएगा। तो कहीं ना कहीं learning the points also become important with the conceptual guidance. तो आपको अगर लगता है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी में कमी है या गाइडेंस में कमी है, it will be better if you go ahead with some classes. आप कोई भी fast track batch, exam oriented batch, regular batch type लेके चल सकते हो, जिससे आपके कॉन्सेप्ट्स में फिनिशिंग आ जाए। ये सिर्फ ऑडिट के लिए नहीं है, आप अकाउंट्स में अगर आपको लगता है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, better to go ahead with a batch, ताकि एक बार उन कॉन्सेप्ट को समझ के आप प्रैक्टिस करके अच्छा स्कोर कर सको। ठीक है, this is valid for all the subjects. अब सर सिर्फ क्लासेस लेने से कुछ नहीं होता, ये कई सारे बच्चे आज तक समझ चुके होंगे। मेन चीज है क्लासेस के साथ कॉन्फिडेंस भी आना चाहिए कि हम स्टैंड कहां करते हैं। तो make sure you are giving the class test. If I talk about our audit batches, yes class test series is available. Around twelve class test हम लेते हैं विद इवेल्युएशन, ताकि जब आप चैप्टर वन कंप्लीट करो और उधर क्लास टेस्ट दो तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि बाबू यहां मेरे दस नंबर पक्के हो गए। जैसे ही आपने chapter two audit planning complete किया, आपने क्लास टेस्ट दिया, आपको भाई साहब कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ यहां भी मेरे दस नंबर पक्के हो गए। तो जब ये क्लास टेस्ट दोगे तो ऑटोमेटिकली वो जो कॉन्फिडेंस की कमी आप उसको पूरा कर पाओगे, अगेन कॉन्फिडेंस आएगा, आप एग्जाम्स क्लियर कर जाओगे। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? आ रही है सर। तो अगेन मैं वही बात कहूंगा सर, क्या सिंपल सी बात है, या तो टेंशन ले लो या एक्शन ले लो। जो बच्चा एक्शन ले जाएगा वो जनवरी 25 में एग्जाम्स क्लियर कर जाएगा एंड फिर उसकी नैया पार लगने से कोई नहीं रोक सकता। और आखिरी में अगेन यही कहूंगा, हम जनरली बैड इसलिए फील करते हैं, लो लो इसलिए फील करते हैं क्योंकि हमको लगता है हम फेल हो गए हैं, हम अनसक्सेसफुल हैं। नहीं, तैयारी अनसक्सेसफुल थी, तैयारी में कमी थी। अगर हम वो तैयारी में वो जो कमी थी उसको पूरा कर देंगे, अगर हम एक्शन ले लेंगे, अगर हम समझ जाएंगे कि यार हाँ प्रैक्टिस की कमी थी और प्रैक्टिस कर लेता हूँ, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी कमी थी कॉन्सेप्ट्स पे और वर्क कर लेता हूँ, ये वाले पॉइंट्स मुझे याद नहीं थे, चलो ठीक है मेमोरी टेक्निक लगाई, फ्लो समझा, इन पॉइंट्स को याद किया। तो जैसे ही आप उन चीज़ों पे वर्क कर लोगे, ट्रस्ट मी, आपको बाउंस बैक करने से फिर कोई नहीं रोक सकता। आप भी वो इंटर स्टार बन सकते हो जो बाउंस बैक कर जाए, क्योंकि किसी ने सही कहा है, प्रॉब्लम्स तो हैं सबके साथ, बस नजरिए की है बात। तो हमें अपना नजरिया एकदम पॉजिटिव रखना है, हमें अपना नजरिया एकदम सॉल्यूशन ओरिएंटेड रखना है, ताकि जब Jan 25 के रिजल्ट्स आए, जब Jan 25 के रिजल्ट्स आए तो आप भी वो इंटर स्टार बन सको who bounced back, who showed to the world कि भाई मैं सक्सेसफुल हूं, मेरी तैयारी भी सक्सेसफुल है, it was just a matter of time. So wishing you the best. और बिल्कुल भी टेंशन लेके नहीं पढ़ेंगे, बिकॉज टेंशन लेके ना आती हुई चीज़ें भी नहीं पढ़ पाते, स्ट्रेस लेके आती हुई चीज़ें भी नहीं हो पाती। तो वही कहूँगा जो हमेशा कहता हूँ, चाहे अकाउंट्स हो, चाहे लॉ हो, चाहे कॉस्टिंग हो, चाहे एफएम हो, चाहे एसएम हो, चाहे ऑडिट हो, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। लगे रहो मित्रों, लगे रहो। All the best.